हाई दोस्तों आज बात करते हैं नेटफलिक्स के मुबाइल प्लान और बेसिक प्लान के बारे में दोनों के प्राइज में क्या डिफरेंस है और किस तरह से आपके लिए बेनिफिसियल है है वेलकम बैक टो टेकनिकल ग्यानी चले स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और चैनल को सब्सक्राइब करें गाई क्योंकि इस तरह के इंपॉर्टन कंटेंट आपके लिए लाते रहते हैं गाईज बात करें मुबाइल प्लान की तो 149 रूपीज में ऑफर होता और बेसिक प्लान में आपको चार स्क्रीन में आप वाच कर सकते हो मुबाइल टैबलेट टीवी और कंप्यूटर सभी स्क्रीन में आप वाच कर सकते हैं तो यहां पे अगर आप 50 रूपीज जादा पे करते हो तो आपको 50 रूपीज में आप दो एक्स्टर डिवाइसेज में देख सक बात करें video quality की तो mobile plan में आपको 480P की quality देखने को मिलती है जब कि आपको basic plan में 720P की quality देखने को मिलती है जो कि एक better quality है mobile plan से अगर आप TV में देखते हैं computer में देखते हैं तो आपको बड़ी screen रहेगी तो वहां पे आप 720P की quality पे देख सकते हैं तो गाइस आपको चूज करना है कौन सा प्लान आप सेलेक्ट करते हो अगर आपको सिर्फ और सिर्फ मोबाइल में देखना है तो आप मोबाइल प्लान ले सकते हो और डेड़ सो रुपीज में आपको आफर होता है 149 रुपीज में लेकिन अगर आप चाहते हो आपके पाश टीवी भी और कंप कैंसल कर सकते हैं इसके लिए आप किसी तरह के बाउंड नहीं है और कोई भी बाउंडेशन आपको नहीं है एनी टाइम आप अपने प्लान को चेंज या कैंसल कर सकते हैं गाइज बात करें मुवाइल और बेसिक प्लान की तो आप यहां पर एक समय पर एक ही स्क्रीन में देखने को मिलती है साथ ही कुछ web series मिल जाती है जो कि limited web series है लेकिन popular web series यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है गाइस यहाँ पर Hindi movies in the sense मेरे कहने का मतलब की Bollywood की movies यहाँ पर कम मिलती है सो गाइस हम यहाँ पर बात करें अपने recommendation की तो अगर आपके पास computer और TV है और आप उसमें भी watch करना चाते हो तो यहाँ पर आप basic plan को choose कर सकते हैं लेकिन अगर आपको सिर्फ और सिर्फ है अपने mobile screen पर देखना है तो आप 149 rupees में इस plan को avail कर सकते हैं और 149 rupees में purchase कर सकते हैं और गाईज अगर आप mobile plan लेते हो तो यहाँ पर आपको 480p की quality मिलती है लेकिन टीवी में अगर आप देखना चाहते हो तो आपको basic plan लेना पड़ेगा 720p की quality मिलती है लेकिन गाईज अगर हम बात करें mobile plan की 480p quality की तो वह ठीक ठाक quality होती है क्योंकि टीवी में अगर देखते हैं तो वहां के लिए में problem हो सकती 480p quality में लेकिन अगर हम 720p की quality हमें देखने को मिलती है basic plan में तो वहां में दिक्कत नहीं होती है तो mobile की quality ठीक ही होती है 480p में आप देख सकते हैं इसी तरह के important videos को देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें बिल आइकन प्रेस करें आप video updates के लिए और thank you so much to watch this video see you in the next video till then bye